बाई हम कोई भी अगर काम करते हैं चाहे अब इंशुरेंस का काम करें या फिर हम कोई भी प्रोड़क्ट सेल करते हैं तो सेल करने के लिए हमें उन तरीकों को पता करना जरूरी है कि हमारी सेल कैसे बढ़े तो आप सभी insurance advisor जो field में जाके रात दिन महनत करते हैं लेकिन आपको output नहीं आता है आपकी policy sales नहीं होती है आपकी महनत सफल नहीं होती है क्यों नहीं होती है कभी आपने सोचा है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपनी sales को कैसे बढ़ा है कैसे आपकी sales बढ़े कौन से तरीके आपको use करने चाहिए क्या आपको changes करने चाहिए और किन तरीकों को use करके आप अपनी sales बढ़ा सकते हैं तभी आप इस 2023 में MDRT कर सकते हैं COT कर सकते हैं और TOT कर सकते हैं अगर आपकी sale बढ़ेगी तो automatic आपका business भी बढ़ेगा, आप ज्यादा पैसा भी कमाएंगे और आपकी MDRT, COT, TOT भी होगी. तो सभी insurance advisor जो भी मेरी ये वीडियो देख रहे हैं, तो अगर आप मेरे YouTube चैनल पर पहली बार जुड़े हैं, तो चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूले हैं, और side में जो आपको एक bell icon दिखाए दे रहा है, उस पर जाकर notification को all पर set करें. और जो दर्सक मेरी ये वीडियो मेरे Facebook पेज पर देख रहे हैं, तो हमारे Facebook पेज को like कीजिए और follow कीजिए, ताकि आने वाले समय में आपको हर एक वीडियो का notification सबसे पहले मिलता रहे. चलिए आज हम इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, sales इस दुनिया का सबसे खतरनाक profession, खतरनाक इसलिए कह रहा हूं में, क्योंकि हर किसी के बस की बात sale करना नहीं है, कोई भी product sale करने के लिए पसीने छूड़ जाते हैं, कोई भी company नया product launch करती है, तो उस company का future एक salesman के उप पर depend होता है, अगर company की sale बढ़ेगी, तो company profit में जाएगी, और अगर company की sale नहीं बढ़ेगी, तो company loss में जाएगी, इसी तरीके से एक insurance company, life insurance corporation of India, जितनी बड़ी company है, ये company की जड़ है ना, वो है insurance advisor, insurance advisor के बलबूते पर ही, आज ये company इतने profit में चल लई है, जितनी मेहनत insurance advisor न और company का business है, वो दिन पे दिन बढ़ता जा रहा है, इसके पीछे सिर्फ एक ही कारण है, insurance advisor की मेहनत, आज life insurance corporation of India, जिस तेजी के साथ आगे बढ़ रही है, और company का profit दिन पे दिन बढ़ता जा रहा है, तो इसका सीधा सीधा जो create जाता है, वो जाता है insurance advisor को, क्योंकि insurance advisor की मेह मेहनत के दम पर ही, ये company आज यहाँ पर पहुँची है, जितनी भी private companies है, वो companies का output लगा लिजे, उन company का business लगा लिजे, और life insurance corporation of India का business लगा लिजे, कितना difference है, insurance advisor मेहनत करते हैं, फिल्ड में जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, लेकिन कुछ advisor ऐसे होते हैं, जो नए होते हैं, जिनोंने नया-nया company join किया, उनको पता नहीं होता है कि किन तरीकों को use करके वो अपनी sale बढ़ाएं, तो मैं आपको बताने वाला हूँ पहला तरीका, पहला तरीका जिसकी बदोलत आप अपनी sale बढ़ा सकते हैं, जब भी आप insurance company join करते हैं, जब भी आपकी agency start होती है, आप कोड आपकी branch में open होता है, तो आपके development officer आपको target देते हैं कि जाओ, field में जाईए और अपना policy login कीजिए और अपनी agency को activate कीजिए, तो आप अपने जानकार के पास जाते हैं, लोगों के पास जाते हैं, उनको समझाते हैं, अपने friend circle में जाते हैं, अपने mama के यहां पे जाते हैं, उनको बताते हैं कि sir, ये policy है, इस policy का ये benefit है, वहाँ से आपको एक, दो, चार policy तो मिल जाएगी, जो आप अपने non के हां से policy लेकर आप रहें, लेकिन जब आपकी market खतम हो जाएगी, फिर आपका business कहां से आएगा, कैसे आपका business आगे बढ़ पाएगा, तो सबसे पहल तरीका है, अपनी sale को बढ़ाने का, कि आप अपना time table बनाए, आपको अपना time table बनाना है, और आपको ये commitment अपने आपसे खुद करना है, कि रोज मुझे तीन नए लोगों से मिलना है, तीन नए लोग, उनसे face to face जाके मिलना है, मैं phone पर बात करने की बात नहीं कर रहा हूं कि आपने तीन लोगों को phone मिलाया, आपने उनसे बात की, वो meeting नहीं है, आपको तीन नहीं लोगों से face to face जाके मिलना है, उनकी ज़रुरत को समझना है, उनकी requirement का है, उसको समझना है, और उनकी requirement के according उनको plan suggest करना है, उनके future के बारे में बताना है कि आपकी family का future किस तरीके स secure रहेगा, अगर आप उसकी need को समझ चुके और आपने उसकी need के according उसको plan suggest किया, तो कहीं न कहीं 50% deal आपकी वहीं पर close हो जाएगे, और दूसरी बात आपको ध्यान ये रखनी है कि वो अगर आपसे private company के बारे में पूछता है, वो आपसे दूसरी company के बारे में पूछता है तो आप उसके सवाल का जवाब वहीं पर दे कर आए, सवाल को ignore ना करें, जो सवाल उसने पूछा, अगर उसके मन में कोई सवाल चला है, उसने पूछा कि इस company में इतने benefit मिलते हैं, आपकी company में कम benefit मिलते हैं, या आपकी company दूसरी company से क्यों better है, आपको ये समझाना है उसक market में जाके, door to door जाके लोगों से मिलना है, face to face जाके लोगों से मिलना है, रोज तीन नए prospect आपको ढूणने है, तीन नए लोगों से आपको meeting करनी है, पहला तरीक आपको ये करना है, अब बात करते हैं, दूसरा, दूसरा sales बढ़ाने का दूसरा कौन सा तरीक है, दोस्तों आज कल आप देख रहे हैं, कि आज कल जो technology है, technology दिन पर दिन बढ़ती जा रही है, आप उस technology का सारा नहीं ले पाते हैं, आज की date में अगर आपके पास database है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप bulk SMS ले सकते हैं, bulk SMS का package लीजे, आपके पास अगर 10,000 number हैं, उन 10,000 number पर आप bulk SMS कर सक सकते हैं, उस SMS में आप कोई offer निकाल सकते हैं, कि company का offer है, दिवाली offer है, कि अगर आप दिवाली time पर नई policy खरीते हैं, तो आपको company एक gift voucher दे रही है, या आप अगर दिवाली से या holy के time पर जो भी offer आपने निकाला है, उस time पर अगर आप policy लेते हैं, तो company आपको एक vacuum cleaner द निकाल सकते हैं, आप iron दे रहे हो, आप crockerी का समान दे रहे हो, कोई भी आप gift निकाल सकते हो, तो कहीं ना कहीं ये sale बढ़ाने का एक तरीका है, तो दूसरा आपको कुछ ना कुछ offer देने है customer को, जो आपके पार database है, उस पर आप bulk SMS कीजिए, बulk SMS आप करेंगे, तो ऐसा data आपके पास होना चाहिए, जो data genuine है, ऐसा नहीं कि market में, आपने market में बहुत सारे लोग data प्रोवाइड कराते हैं, कि हम लोग data प्रोवाइड करा रहे हैं, एक lap number इतने में मिलेंगे, ये मिलेगा, वो मिलेगा, वो data बक्वास data होता है, वो data आपको नहीं खरीदना, आपका genuine data होना चाहिए, genuine data के पास कैसे आएगा, आपके through, आप जिन लोगों से मिल चुके हो, वो लोगों का number, जिन लोगों से face to face आप मिल चुके हो, उन लोगों के numbers, या फिर अगर आपने कोई campaign run किया हुआ है, वो campaign से आपके पास जो leads आ रही हैं, वो numbers आपको मिलेंगे, उन numbers प करते हैं, तीसरा तरीका, और तीसरा तरीका है दोस्तो, social media, social media, social media के द्वारा आप ऐसे customer ढूण सकते हैं, जिन के पास पहुंचना तो दूर की बात, आप वहां तक पहुंचने के बारे में सोच भी नहीं सकते हैं, आप चाहते हैं कि company के managing director, आपके area में, company के managing director, उनको आप policy बेचना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि company का chairman, उनको आप policy बेचना चाहते हैं, आप चाहते हैं, company के CEO, उनको आप policy बेचना चाहते हैं, तो face to face जाके, door to door जाके, आप उनसे मिलके, तो धून नहीं सकते हो, कि कौन company का chairman है, कौन managing director है, कैसे आप धून देंगे, social media के दूर, social कंपनी के CEO है, जो कंपनी के managing director है, जो कंपनी के chairman है, तो आपका advertisement सिर्फ उन्हीं लोगों के mobile पर चलेगा, जो कंपनी के CEO हैं, जो कंपनी के MD हैं, जो chairman है, तो वो लोग आपका advertisement देखेंगे, और अगर उनको insurance policy की ज़रत है, उनको आपका advertisement देखेंगे कुछ अच्छा लगा, तो वो आपसे contact करेंगे, और अगर ऐसे high profile customer से आपको मिलते हैं, तो आप सोच ये कि अगर एक deal भी आपकी close होती है, तो एक deal ही आपकी MDRT करा सकती है, तो ये तीसरा तरीका जो मैंने बता है, बहुत effective तरीका है, आप social media पर Facebook advertisement के दुआरा targeting कर सकते हैं, चोथा तरीका जो आपकी sales बढ़ाने में आपकी मदद करेगा, दोस्तो ये होता है, references, जिन लोगों से आप मिल चुके हो, जिन लोगों को आप policy sale कर चुके हो, बहुत सारे insurance advisor उन लोगों से अपना contact ही खतम कर देते हैं, policy based दी, मतलब खतम, ना तो उनको phone करते हैं, ना ही उनको कोई greetings बेजते हैं, ना ही festival पर उनसे contact करते हैं, ना ही उनके birthday पर उनको wishes करेते हैं, ऐसा क्यों? आप जड़ा सोचिए, जितने भी insurance advisor मेरी वीडियो देख रहे हैं, आपके जितने भी customers हैं, अगर आपके 1000 customers हैं, या आपके 500 customers हैं, क्या आप उन 500 लोगों के touch में हैं? अगर आप उन 500 लोगों के touch में नहीं हैं, तो ये आपकी बहुत बड़ी mistake है, वो 500 लोग, अगर वो 500 लोग आपकी service से satisfy हैं, तो एक customer से जाके, अगर आप 5 references भी लेंगे, तो 5 references लेने के बाद, आप उनसे contact करेंगे, और उस आदमी का reference उनको देगें, कि sir Mr. Deepak ने आपका मुझे number दिया है, उनका policy में ने किया था, तो ये वो prospect हो, ये वो lead सोंगे, ये वो customers होंगे, जो reference के थुरू आपको मिले हैं, और इनके conversion के chances बहुत ज़ादा होते हैं, तो फिर उस से बात करेगा, जिसने आपको reference दिया है, और वो बोलेगा कि हाँ, अच्छा advisor है, आप policy ले सकते हैं, तो इस तरीके से आप reference लेना बिल्कुल न भूले, क्योंकि आप क्या करते हैं, आप एक बार policy सेल कर दी, उसके बाद भूल जाते हैं, और आगे आप नए-ने customers ढूंडते रहते हैं, ये आपके ऐसे customers हैं, जो आपको life insurance policy भी देंगे, health insurance policy भी देंगे, आपकी गाड़ी, उनकी गाड़ी है, तो उसका insurance भी वो आपसे कराएंगे, तो ऐसा नहीं कि एक बार policy सेल कर दी, और उसके बाद भूल जाते हैं, और अगला जो तरीका है दोस्तो, ये तरीका है, bulk email, अब जो आपके पास database आया है, जो आपको customers मिले हैं, email के लिए आप एक अच्छा सा landing page बनाएं, उस landing page पर आप अच्छे से offer निकालें, और उन 10,000 या 15,000 लोगों को bulk email send कर दें, और आज ऐसा नहीं कि रोज आप उन्हीं लोगों को email send कर रहे हैं, नहीं, आज आपने offer निकाला Sunday के दिन, आपने उनको सबको mail कर दे, फिर next week आपने फिर एक offer निकाला, फिर आपने email कर दे, तो इस तरीके से कुछ gap देकर आप उनको bulk email कर सकते हैं, अगर आप रोज-रोज उनको एक email, एक email करते रहेंगे, तो वो उसको unsubscribe कर देंगे, और फिर आपकी email उन तक नहीं पहुचेंगे, तो दोस्तों यह जो मैंने आपको तरीके बता, यह तरीके हैं आपकी sales बढ़ाने के लिए, आप जिस sector में भी हैं, आप direct selling में हैं, आप insurance में हैं, आप कोई mutual fund sale करते हैं, आप health insurance policy sale करते हैं, या आप direct selling company में हैं, या फिर आप MLM company में, network marketing में हैं, तो आप अपनी sale बढ़ाना चाहते हैं, network marketing में sale बढ़ाने का मतलब कि, आपके under में team बढ़ती चली जाए, आप कैसे ढूंडेंगे नहीं नहीं लोग, तो यह जो तरीके मैंने बता, इन तरीकों को यूज करके, आपको नएने customers मिलेंगे, नएने prospect आपके बनेंगे, और आपकी sale दिन पे दिन बढ़ती चली जाएगे, तो आपका जो लक्स है कि 2023 में MDRT करना, 2023 में 10, 20, 30 लाग रुपे कमाना, तो यह तरीके आप यूज करके, यह पैसा अर्ण कर सकते हैं, तो दोस्तो, आप जितने भी insurance advisor, अगर मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को subscribe जरूर करें, और side में bell icon है, उस पर जाकर notification को all पर set करें, और Facebook के दरसक, मेरे Facebook page को like करें, और follow करें, और भूलेगा नहीं, हर एक Sunday राठीक 9 बजे, मैं अपना YouTube live program लेकर आता हूँ, जहाँ पर आप सभी दरसकों के प्रिश्णों का जवाब दिया जाता है, जो भी आपके प्रिश्ण है, आप अपने प्रिश्ण मुझसे पूछ सकते हैं, तो आज की इस वीडियो में इतना है, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी दरसकों का हमारी वीडियो से जुडने के लिए, थैंक यू सो मच,